बिहार में गंगा का बड़ा ही महत्वा है और ऐसी में पटना में गंगा में परियतन को बढ़ावा देने के लिए परियतन विभाग द्वारा फ्लोटिंग रिवर बोट की शुरुआ की गई इस floating boat में restaurant, conference hall है, जिसमें लगभग 30 लोगों की capacity, 28 लोगों की बैठने की छमता वाला restaurant भी है साथ ही इस boat पर party का भी आयो ज़क्ति किया जा सकता है यह boat दो floor का है और नीचे floor पर restaurant है, साथ ही उपर floor पर बैठने की भी विवश्था की गई है पत्ता की लोग या भी हार की लोग कोई भी जो है इस service का जो है उप्योग कर सकते हैं और इसमें बर्दे पाटी हो या celebration की कोई बात हो या ब्रिंग सरेमनी हो इसमें रेस्टरॉंट की भी विवस्था है और यह दो floor में है इसके आपर टेक में हम लोग अभी खड़े हैं पत्ता सिती जो रहा है और इलाकों से जो हम आप जा सकते हैं पत्ता का नजारा का लुफ्त उठा सकते हैं काफी बहुत ही बढ़िया परियटन को देखते हुए यह है बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा कि गोवा से अधिक परियटन बिहार में है महात्मा बुद्ध की होने की वज़े से बुद्ध देशों से लोग यहां आते हैं बिहार में परियटकों को अधिक दिन तक रोकना एक चनौती जैसा है और इसके लिए हम टूर गाइड आधी के साथ बैठक कर रही है तो वास से जाधा टूरिस जो है फुटफॉल जो है वह बिहार क्या है आप लोग सब लोग जानते हैं चाहे पेंडरदान में कितरी लाकों की तादाद भी लोग आते हैं और पूरी साउध अच्छिन कंट्री से जो बुद्धिस्ट कंट्रीज हैं क्योंकि माहत्मा बुद्र की धर्ती रही है उसको देखते हुए लोग जो है बरी संख्या में पिहा इसको देखते हुए हम लोगों ने जितने भी टूर गाइड थे उन सब लोगों के साथ यह टूर ऑपरेटर्स वगरा है इन सब लोगों के साथ हम लोग बैठक कर रहे हैं और इंटरनाशनल लेवल पर भी लोग जा रहे हैं और आपको बता दे कि बर्लीन में जो इंडिया न हुआ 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 है